बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मज़मून नवीसी उन्वान, Pakistan ke mojoodah masail और tulba ki zimedarian। तहरीक Pakistan से लेकर तश्कील Pakistan तक के सफ़र में tulba का बहुत बड़ा हिस्सा था। ये तालिब इल्म ही थे जिन्होंने न सिर्फ़ Pakistan बनने में अहम किरदार अदा किया, बल्कि Pakistan बनने के बाद भी इसके मसाइल हल करने के लिए हमेशा हुकूमत वक्त का साथ दिया। क़ायद आज़म ने इस्लामिया कॉलेज पेशावर के जलसे में फ़रमाया, नौजवानों, मैं तुम्हें Pakistan का मेमार समझता हूँ कि तुम अपनी बारी में क्या कुछ कर दिखाते हो। इस तरह रहो कि कोई तुम्हें गुमराह ना कर सके। तुम्हारा असल काम क्या है? अपनी ज़ात से वफ़ादारी, अपने वालिदैन से वफ़ादारी, अपने मुल्क से वफ़ादारी और अपनी तालीम पर पूरी तवज्जो। बक़ौल अल्लामा इकबाल, तू शाहीन है परवाज़ है काम तेरा, तेरे सामने आसमान और भी है। नौजवान तालिब इल्म किसी भी मुल्क का सरमाया होते हैं जो अपने वतन के इस्तेहकाम और तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं और मुल्क और कौम को तरक्की की राह पर गामज़न कर सकते हैं। Pakistan को इस वक्त तारीख़ के बदतरीन मुआशी व इक़्तिसादी, सियासी और समाजी मसाइल का सामना है। इन हालात में शऊरी तौर पर जो तबका सबसे पहले मुतासिर होता है वो नौजवान tulba का होता है और यही तबका सबसे पहले फ़ैसला करता है कि आगे क्या करना है। हमारे मुल्क Pakistan को न सिर्फ़ अंदरूनी बल्कि बैरूनी दुश्मनों से भी ख़तरात लाहक हैं, जिसकी वाज़ेह मिसाल Pakistan में होने वाली हालिया दहशत गर्दी की वारदातें हैं, ताकि मुल्क जो पहले ही मुआशी तौर पर गैर मुस्तहकम है इसे मज़ीद कमज़ोर किया जाए। ऐसे में ये tulba की ज़िम्मेदारी है कि वो आपस में मज़हबी और लिसानी तफरीक से बचें और अपने अपने सियासी नज़रिए को बुनियाद बनाकर मुल्क में इंतशार का बाइस ना बने और नज़्म व ज़ब्त का मुज़ाहिरा करते हुए अमन व अमान कायम रखने में मुल्क के इदारों का साथ दें। हमारे मुल्क को इस वक्त पढ़े लिखे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, साइंसदान, असातिज़ा, IT माहिरीन, तिजारती व मुआशी माहिरीन और टेक्निकल माहिरीन की ज़रूरत है।
और ये ज़रूरत सिर्फ़ तालिब इल्म ही तालीम हासिल करके पूरी कर सकते हैं। दौरे जदीद में दूसरी कौमें नई नई ईजादात कर कर तेज़ी से तरक्की की तरफ गामज़न हैं। इसीलिए हमारे मुल्क के tulba ki zimedari है कि ख़ुद को जदीद तालीम से आरास्ता करें और जदीद फ़नी तालीम में आगे बढ़ें ताकि मुल्क सही मानों में पसमानदगी से बाहर निकल सके। बकौल अल्लामा इकबाल, मंजिल से आगे बढ़ के मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। मुल्की हालात के पेश नज़र एक अंदाज़े के मुताबिक अब तक सात लाख से ज़ायद पढ़े लिखे नौजवान और tulba ने Pakistan छोड़ दिया। अगर यूँ ही ये नौजवान और tulba मुल्क को छोड़ कर जाते रहे तो मजबूर और लाचार लोगों के दुखों का मदावा कौन करेगा। मुश्किल के इस गहरे अंधेरे में अगर सभी जुगनू चले गए तो रोशन सुबह के इंतज़ार में बैठे इस मुल्क के लोगों को रास्ता कौन दिखाएगा। बुरे वक्त में राह फ़रार इख्तियार करना आसान होता है, लेकिन हालात बदलने के लिए ज़िम्मेदारी उठाना मुश्किल लेकिन पुरवक़ार होता है। इसलिए इस मुल्क के लिए अपनी ज़िम्मेदारियों को समझिए। इस मुल्क ने आपको बहुत कुछ दिया है, अब आपकी बारी है। Pakistan को इस बुरे वक्त में आपकी और आपकी सलाहियतों की ज़रूरत है ताकि ये मुल्क खुशहाल हो सके। बकौल इकबाल, शाहीन कभी परवाज़ से थक कर नहीं गिरता, पुरदम है अगर तू तो नहीं ख़तरा उफ़्ताद।